है सभी साथियों का हिंदुस्तान के सबसे लोकप्रिय चैनल Study exam academy में। यदि चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। हिंदुस्तान में, देश में स्कूल व कॉलेज कब खुलेगी या नहीं खुलेगी, भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया। नेशनल न्यूज़ है मित्रों, बहुत ही बड़ी न्यूज़ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। एक सितंबर से स्कूल या कॉलेज खुलेंगे या नहीं खुलेंगे, इसके बारे में इस वीडियो में हम थोड़ी चर्चा करेंगे। बहुत सारी अफवाहें फैल रही है, हम उन पर भी थोड़ी चर्चा डालेंगे। भारत में एक सितंबर से अनलॉक फोर की गाइडलाइन लागू होगी। भारत सरकार के गृह मंत्रालय द्वारा गाइडलाइन तैयार कर दी गई है। खबरें आई थी कि प्राइवेट स्कूल संचालकों के दबाव में आकर सरकार एक सितंबर से स्टेप बाय स्टेप स्कूल और कॉलेज खोलने की तैयारी कर रही है, जबकि उनके माता पिता नहीं चाहते कि जब तक संक्रमण का खतरा कम नहीं हो जाता तब तक बच्चों को स्कूल ना बुलाया जाए। लोग जानना चाहते हैं कि इस मामले में सरकार क्या करने वाली है। स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव श्री राजेश भूषण ने इस सवाल का जवाब दिया है। क्या जवाब दिया है? स्वास्थ्य मंत्रालय के सचिव राजेश भूषण ने कहा है कि अनलॉक को लेकर गृह मंत्रालय की ओर से जारी गाइडलाइंस में स्कूल और कॉलेज के खोलने से संबंधित कोई निर्देश नहीं है। यानी एक सितंबर 2020 से शैक्षणिक संस्थाओं को खोलने की प्रक्रिया शुरू होने की कोई संभावना नहीं है। वैसे भी अक्टूबर के महीने में उपचुनाव होने, सरकार का कोई भी फैसला उपचुनाव को प्रभावित करेगा। कैसे पता करें कि भारत में स्कूल कॉलेज कब खुलेंगे? मैं सबसे बड़ी बात मोटे तौर पर यही बता देता हूं मित्रों आपको इसका पूरा निचोड़ कि एक सितंबर से जो लोग बोल रहे हैं स्कूल कॉलेज खुलने वाली है, वो अफवाह फैला रहे हैं। ऐसा सरकार ने अभी तक कोई भी फैसला नहीं लिया है। जैसे ही कोई फैसला लेगी हम आपको सबसे पहले वीडियो अपलोड कराएंगे, उपलब्ध करवाएंगे। धन्यवाद, जय हिंद।